अगर आप क्लास टेंथ के स्टूडेंट हैं, क्वेश्चन बैंक फर्स्ट सिटिंग में पूछे गए मैथमेटिक्स सब्जेक्ट के सभी ऑब्जेक्टिव का सही आंसर की जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को अंत तक देख सकते हैं। देखिए, परीक्षा में क्वेश्चन बैंक का काफी महत्व होता है। अगर आपने इसके सभी ऑब्जेक्टिव को देख लिया तो पाँच मार्क आपके निश्चित रूप से फिक्स हो जाएंगे और क्वेश्चन बैंक का तैयारी निश्चित रूप से कीजिए। इसलिए जो भी स्टूडेंट क्वेश्चन बैंक का तैयारी करेंगे तो समझिए कि चार सौ से अधिक मार्क लाएंगे ही। क्यों कि जो है कि क्वेश्चन बैंक से अस्सी परसेंट क्वेश्चन लगभग रहते हैं, इसलिए क्वेश्चन बैंक का बहुत महत्व होता है। हम जो है कि सीरियली सभी वर्षों का जो है कि सॉल्यूशन दे रहे हैं। देखिए, क्वेश्चन बैंक में बहुत जो होता है क्वेश्चनों का आंसर गलत होता है, तो इसलिए जो है कि हम यहाँ पर आपको एक्सप्लेन के साथ समझाते जा रहे हैं और बताते जा रहे हैं। अगर कोई आंसर गलत होता है तो यह भी हम बता देते हैं। तो आप लोग जो है कि जो भी स्टूडेंट सीरियली तैयारी चाहते हैं तो इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में जाकर के आप जो है कि सभी वीडियो को पा सकते हैं, या नहीं तो इस चैनल के प्लेलिस्ट को भी चेक करके आप संपूर्ण तैयारी कर सकते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये दो हज़ार पंद्रह, उसके बाद गणित फर्स्ट सिटिंग प्रथम पाली में पूछे गए एक ही ऑब्जेक्टिव का आंसर हम यहाँ पर देने जा रहे हैं। तो यहाँ पर देखिए, कह रहे कि यदि अल्फा तथा बीटा द्विघात समीकरण द्विघात समीकरण x square plus x minus two बराबर जीरो के मूल हो तो वन बटे अल्फा और वन बटे बीटा का मान क्या होगा। तो देखिए, बहुत सिंपल क्वेश्चन है। वन बटे अल्फा जोड़ वन बटे बीटा का मान होता है वो होता है आपको माइनस बी बटे सी होता है, माइनस बी बटे सी होता है। तो इसमें देखिए बी का मान क्या होगा, एक्स स्क्वायर में जो गुना होता है ए होता है, एक्स में जो गुना होता है वो बी होता है, इस सी का मान होता है। तो यहाँ पर देखिए एक्स में क्या गुना है, एक गुना है, तो वो आपको बी का मान एक हो गया। उसके बाद ई क्या है, माइनस टू है, तो यहाँ पर देखिए सी का मान माइनस टू, तो यहाँ पर माइनस टू दीजिए तो माइनस माइनस कट गया, मान क्या हो गया वन बाई टू। तो यहाँ पर देखिए वन बाई टू किस ऑप्शन में है, तो आपको ऑप्शन ए में है। यहाँ पर देखिए तो एक का सही ऑप्शन आपको होगा ए, आंसर होगा one by two. Question number दो कह रहा है कि यदि बहुपद पी एक्स बराबर x square minus two x plus five के शून्यक ए बी हो तो ए बी का मान क्या होगा। देखिए तो मूलों का गुणनफल, ए बी मतलब क्या, मूलों का गुणनफल, तो गुणनफल का मान क्या होता है सी बटे ए, तो सी का मान पाँच हो गया, ए का मान एक्स स्क्वायर में नहीं कुछ गुना है तो एक है, तो पाँच बटा एक मतलब पाँच, तो दो का सही ऑप्शन आपको होगा ए, आंसर हो गया पाँच। उसके पश्चात अब देखिए क्वेश्चन नंबर तीन कह रहा है कि दो परिमेय संख्याओं के बीच कितनी परिमेय संख्या हो सकती है? तो दो गो परिमेय संख्या के बीच जो है अनंत परिमेय संख्या होती है। तो तीन का सही ऑप्शन आपको होगा डी, आंसर होगा अनंत। अब अगला क्वेश्चन कह रहा है कि किसी बारंबारता का बहुलक होता है, तो किसी भी बारंबारता का बहुलक जो होता है वह होता है अधिकतम बारंबारता वाला मान। देखिए बहुलक मतलब क्या, बहुत, तो बहुत कब होगा, अधिक में। तो इसे साधारण भी दिमाग लगाएंगे तो आप आंसर को टिक कर देंगे, सही आंसर को। क्वेश्चन नंबर पांच कह रहा है कि यदि समांतर चतुर्भुज की सभी भुजाएं एक वृत्त को स्पर्श करे तो वह समांतर चतुर्भुज होता है। वह समांतर चतुर्भुज क्या होगा? तो देखिए सिंपल बात है, जब समांतर चतुर्भुज की सभी भुजाएं जो है एगो वृत्त को स्पर्श करता है तो वो होता है सम चतुर्भुज होता है। तो पांच का सही ऑप्शन आपको होगा सी। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि बिंदु दो तीन की मूल बिंदु से दूरी होगी, तो मूल बिंदु से दूरी पूछ रहा है तो आपको कुछ भी नहीं करना है। तो दो का वर्ग कीजिए चार हो गया, और तीन का वर्ग कीजिए क्या हो गया नौ, तो नौ चार तेरह, रूट ओवर तेरह, यही मूल बिंदु से दूरी होगा। तो किस ऑप्शन में है, तो छह का सही ऑप्शन आपको हो गया सी, रूट ओवर तेरह हो गया। अब अगला क्वेश्चन देखिए सात, कह रहा है कि एक अर्धगोले का आयतन यहाँ पर उन्नीस हजार चार सौ चार घन सेंटीमीटर है, तो अर्धगोले का कुल पृष्ठ क्षेत्रफल क्या होगा? अर्धगोले का कुल पृष्ठ क्षेत्रफल मांग रहा है। तो यहाँ पर देखिए आयतन आपको दिया है और क्षेत्रफल मांग रहा है, तो कुछ भी नहीं करना, इससे आप त्रिज्या निकाल लीजिए। अर्धगोला का जो कुल पृष्ठ क्षेत्रफल होता है थ्री पाई आर स्क्वायर, उसमें रख के मान आराम से निकल जाएगा। तो चलिए हम निकालते हैं, इनको सोल्व करते हैं। तो यहाँ पर हमको दिया है अर्धगोला का जो आयतन है, अर्धगोला का आयतन होता है दो बटा तीन और पाई आर क्यू ये होता है। तो यहाँ पर आपको जो है कि आयतन का मान दिया है उन्नीस हजार चार सौ चार, तो उन्नीस हजार चार सौ चार यहाँ पर हम लिख लिए। लिखने के पश्चात अब यहाँ पर देखिए करना क्या है, तो दो से इसको काट देना है, तो नौ दूनी अठारह हो गया, अठारह के बाद जो है कि एक बचा दो सत्ते चौदह हो गया, ये जीरो है तो जीरो, दो दूनी चार। अब जो है कि आपको करना क्या है, तो पाई का मान तीन इधर भागा में है तो इधर गुना में हो जाएगा। अब पाई का मान बाईस बटे सात होता है, तो बाईस बटे सात हम दे देंगे आर क्यू, ये संतानवे जीरो दो गुना तीन। अब देखिए बाईस से इसमें हम भाग देंगे, बाईस से इसमें हम भाग देंगे तो देते हैं।
तो यहाँ पर देखिए बाईस से भाग देंगे तो चार सौ इकतालीस भाग फल आएगा। आने के पश्चात अब देखिए आर क्यू है, इधर ई गुना हो जाएगा तो चार सौ इकतालीस गुना तीन गुना ये आपको सात हो गया। तो अब देखिए तो आर क्यू हो गया चार सौ इकतालीस, तो क्या होता है इक्कीस गुना इक्कीस बराबर चार सौ इकतालीस होता है, तीन गुना आपको ई सात हो गया। होने के पश्चात इक्कीस को हम लिख सकते हैं तीन गुना सात, फिर इस इक्कीस को लिख सकते हैं तीन गुना सात, तीन गुना सात। तो अब यहाँ पर देखिए एक दो तीन, एक दो तीन, तो आर का मान आपको तीन गुना क्या हो गया, आर क्यू है ना, तो देखिए घन है तो तीन गो का जोड़ा लगेगा। अब देखिए तीन तीन का जो क्या होगा जोड़ा लगेगा, एक दो तीन, तो एगो तीन निकल जाएगा, फिर सात सात सात, तो एगो सात निकल जाएगा, सत्तिया इक्कीस, तो त्रिज्या का मान क्या हो गया इक्कीस सेंटीमीटर। अब जो है कि हमको संपूर्ण इसका जो है कि क्षेत्रफल निकाल लेना है, तो थ्री पाई आर स्क्वायर होता है, तो थ्री हो गया, पाई का मान बाईस बटे सात, आर स्क्वायर तो आर का मान इक्कीस है, तो इक्कीस गुना इक्कीस, तो सत्या क्या हो गया इक्कीस। अब देखिए सबको गुना कर दीजिए तो बाईस तिया छियासठ, इक्कीस तिया तिरसठ, तो छियासठ गुना तिरसठ। अब देखिए छः गुना तीन छतरी के अठारह, तीन छः के अठारह एक उन्नीस, छः छः के छत्तीस, बाकी तीन, छः छः के छत्तीस तीन उनचालीस, ये आठ हो गया, नौ छः पंद्रह, नौ एक दस एक ग्यारह हो गया, तीन एक चार, तो इकतालीस सौ अंठावन इसका जो है कि मान आया निकल के। तो देखिए किस ऑप्शन में है, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं क्लियरली वो आपको ऑप्शन ए में है। तो सात का सही ऑप्शन आपको होगा ए, आंसर हो गया इकतालीस सौ अंठावन सेंटीमीटर स्क्वायर। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर आठ, कह रहा है कि निश्चित घटना की प्रायिकता होती है, तो निश्चित घटना की प्रायिकता एक होती है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर नौ है, कह रहा है कि one plus tan square theta का मान होगा, तो वह सेक स्क्वायर थीटा के बराबर होता है। अगला क्वेश्चन नंबर दस कह रहा है कि one by root over three किसका मान है, तो वह आपको जो है कि टेन तीस डिग्री का मान होता है, तो तीस मतलब पाई का मान एक सौ अस्सी होता है, तीस छः से भाग देंगे तो तीस, तो दस का सही ऑप्शन आपको होगा C, tan pi by six. उसके बाद कह रहा है कि ग्यारह में पाई डैश संख्या है, तो पाई क्या है अपरिमेय संख्या है, तो इसमें अपरिमेय भरा जाएगा। अब अगला क्वेश्चन देखिए, यहाँ पर तो कह रहा है कि चार घात वाले बहुपद डैश कहलाते हैं, तो जिस बहुपद पर चार घात रहेगा तो चतुर्थ घात बहुपद। देखिए सिंपल, तीन घात वाले बहुपद तो त्रिघातीय, दो घात वाले तो दुघातीय। तो कह रहा है कि x का मान के लिए एल एम समांतर होगा, तो x का मान कह रहे ज्ञात करने के लिए, तो x का मान तभी समांतर होगा देखिए जब इसका और इसका योग, इन दोनों का योग क्या होगा। यहाँ अब देखिए ये कोण और ये कोण संगत कोण है, ये कोण ये कोण क्या हो गया, संगत कोण है। तो थ्री एक्स माइनस बीस बराबर क्या हो गया, टू एक्स प्लस दस। तो कीजिए दो एक्स को इधर लाइए, तीन एक्स माइनस दो एक्स, दस जोड़ क्या हो गया, ये बीस हो गया। तीन एक्स में से दो एक्स गया तो एक्स बचा बीस, दस क्या हो गया, तीस हो गया। तो देखिए एक्स का मान जब आपको होगा तीस तब एल समांतर होगा एम, तो इसलिए डॉट डॉट में तीस भरा जाएगा। अब अगला देखिए सवाल को देखिए, तो अगला क्या है, कह रहा है कि दिए गए चित्र में त्रिभुज एबीसी में कोण ए नब्बे डिग्री है, तो कोण ए नब्बे डिग्री है। देखिए ए डी लंब बी सी है, तो ए डी जो लंब है ये बी सी पर है, तो यानी ई भी नब्बे डिग्री हो गया, ई भी आपको नब्बे डिग्री हो गया। तो बी डी बराबर नौ सेंटीमीटर, तो बी डी का मान देखिए यहाँ से यहाँ तक की दूरी नौ सेंटीमीटर दे दिया है, तथा सी डी का मान जो है कि फोर सेंटीमीटर है। ये देखिए फोर सेंटीमीटर हो गया। तो कह रहा है कि ए डी का मान क्या होगा, ए डी का मान ए डी बराबर व्हाट कह रहे हैं। तो देखिए सिंपल नियम है, तो ए डी बराबर आपको होगा root over root over B D गुना सी डी, ये फॉर्मूला होता है। तो देखिए बी डी का मान क्या है, बी डी का मान नौ है, ई सी डी का मान क्या है चार, नौ चौके छत्तीस, छत्तीस का वर्गमूल क्या हो गया छः, छत्तीस का वर्गमूल छः। तो इसलिए देखिए ए डी का जो मान पूछ रहा है ये आपको होगा छः, तो इसलिए ए डी बराबर यहाँ पर छः, डॉट डॉट में छः भरा जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, कह रहा है कि मूल बिंदु से इसकी दूरी क्या होगी, तो मूल बिंदु से दूरी मांग रहा है, तो देखिए माइनस एक्स का होल स्क्वायर करेंगे जोड़ वाई का होल स्क्वायर, तो रूट ओवर क्या होगा एक्स स्क्वायर जोड़ वाई स्क्वायर, तो यही मूल बिंदु से दूरी होगा।
फिर अगला क्वेश्चन देखिए, कह रहा है कि कार्तीय तल में स्थित किसी बिंदु माइनस चार दस के भुज का मान होगा। तो भुज मतलब एक्स का मान, तो एक्स का एक्स का मान होता है, वाई का मान होता है, तो भुज का मान माइनस चार है, तो ये माइनस चार हो गया। क्वेश्चन नंबर आप देखिए सत्रह, कह रहा है कि टू कोस ए बराबर रूट ओवर तीन हो तो ए का मान क्या होगा। तो यहाँ पर देखिए टू कोस ए बराबर रूट ओवर तीन है, तो सिंपल है सवाल। टू कोस ए बराबर रूट ओवर तीन है, तो कोस ए बराबर क्या होगा, रूट ओवर तीन बटे दो। तो कोस में कितने डिग्री का मान रूट ओवर तीन बटे दो होता है, तो वो होता है आपको कोस तीस डिग्री का, कोस कोस कैंसिल, तो ए बराबर क्या हो गया तीस डिग्री। तो यहाँ पर आप देखिए सही आंसर भी दिया है तीस डिग्री, जो बिल्कुल सही है। अब देखिए कह रहे कि थ्री थीटा बराबर नब्बे डिग्री, तो टेन थीटा का मान क्या होगा। तो देखिए थ्री थीटा का मान नब्बे डिग्री है, तो इसलिए थीटा बराबर क्या होगा नब्बे बटे तीन यानी तीस डिग्री, तो टेन तीस डिग्री का मान क्या होगा एक बटे रूट ओवर तीन। अब उन्नीस में देखिए कह रहा है कि जब किसी अनुक्रम के पद किसी नियम के तहत लिखे जाते हैं तो उसे डैश कहते हैं। तब इसको हम क्या कहते हैं, एपी कहते हैं, समांतर श्रेणी कहते हैं, अर्थमेटिक प्रोग्रेशन कहते हैं। वितरण में अधिकतम बारंबारता, देखिए वितरण में अधिकतम बारंबारता वाला वर्ग डैश कहलाता है, तो बहुलक कहलाता है। तो इस प्रकार से जो है कि हमने इसके सभी सवालों जो ऑब्जेक्टिव टाइप का था बना दिया है। आप लोग जो है कि जो एक बार में नहीं समझ पाए हैं दो से तीन बार वीडियो को देख लेंगे। जो भी छात्र चैनल के साथ नहीं जुड़े हैं तो जुड़ जाइए, सीरियली तैयारी हेतु।